नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आज के वीडियो का टॉपिक है उत्तर प्रदेश की आगामी भर्तियां। कम से कम उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख अखबार होते हैं उनके झरोखों में उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती और उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती की तो बात नहीं है, लेकिन लेखपाल भर्ती के बारे में कुछ न कुछ जानकारी आई है। ठीक है, तो क्या विधानसभा चुनाव के पहले यह संभावना है कि आपको ये दोनों भर्तियां देखने को मिल सकती है, उस पर हम डिटेल में चर्चा करेंगे। और आज की खबर क्या है, अखबार के झरोखों से क्या जानकारी निकल करके सामने आई है, उसे भी आपके सामने डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले हम आपसे कहेंगे, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन जरूर करिएगा। चलिए आज के खबर की बात करते हैं। भर्ती परीक्षाओं में सेंधमारी को रोकने के लिए रणनीति बनाई जा रही है। अब बड़े शहरों में ही होगी भर्ती परीक्षाओं को, मतलब मतलब कि बड़े शहरों में ही अब भर्ती परीक्षाओं के केंद्र बनाए जाएंगे। तो यहाँ पर देखिएगा कौन-कौन सी जानकारी है, इसे पढ़ने का प्रयास करते हैं हम आप मिल करके। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भर्ती परीक्षाओं में धांधली रोकने के लिए अधिक पुख्ता इंतजाम करने जा रही है। प्रदेश के बड़े शहरों के सरकारी व सहायता प्राप्त स्कूलों को सेंटर बनाने में पहली प्राथमिकता दी जाएगी। केंद्र बनाने के लिए सीसीटीवी, अन्य जरूरी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का होना भी जरूरी है। छोटे शहरों में बहुत जरूरी होने पर परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। आयोग परीक्षा केंद्र बनाने के संबंध में जल्द ही नया दिशा निर्देश जारी करने जा रहा है। आपके काम की बात यहाँ है, जल्द होनी है तीस हज़ार भर्तियाँ, ये आपके काम की बात है, क्योंकि यह जो है लगातार पाँच साल से आप देख रहे हैं कि जल्द होगी तीस हज़ार भर्तियाँ। तो किस तरीके से होगी देखिएगा। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग समूह की विभिन्न पदों पर भर्तियां तीस हज़ार पदों पर भर्ती करने कराने जा रही है। एएनएम के नौ हज़ार दो सौ बारह पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन निकाला जा चुका है। लेखपाल के सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्ती के लिए जल्द विज्ञापन निकालने की तैयारी है। आप सभी लोग जानते हैं लेखपाल is a most awaited vacancy in Uttar Pradesh. लेखपाल ही उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी और बहुप्रतीक्षित भर्ती है। तो निश्चित रूप से यह भर्ती जो है आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगी। एक हफ्ते के अंदर बहुत ही जल्द कभी भी आपको लेखपाल की भर्ती विज्ञापन देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कृषि प्राविधिक, गन्ना पर्यवेक्षक व समान योग्यता वाले पच्चीस सौ पद पर कनिष्ठ सहायक, आशुलिपिक व समान योग्यता वाले दो हज़ार प्रयोगशाला एक्सरे तकनीशियन के बारह सौ पदों के समेत अन्य भर्तियां होने वाली है। ये जो अन्य सभी भर्तियों के भर्तियों के डाटा दिए गए हैं वो सभी भर्ती जो है विधानसभा चुनाव के बाद होने की उम्मीद है। उसके पहले आपको जो सबसे मोस्ट अवेटेड भर्ती है वो लेखपाल भर्ती का विज्ञापन है। और लेखपाल भर्ती का विज्ञापन आपको अगर आज जो है यहाँ पे दिया, मतलब कि अखबार के झरोखों में आया है, तो निश्चित रूप से मान के चलिएगा बहुत ही जल्द आपको लेखपाल की भर्ती का विज्ञापन देखने को मिल सकता है। अब कुछ लोग पूछेंगे कि भैया क्या लेखपाल भर्ती के लिए लेखपाल भर्ती की परीक्षा इस वर्ष हो सकती है, तो हम कहेंगे इस वर्ष अब जो उम्मीद है कि लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जिस तरीके से आप देख रहे हैं, मैं यहाँ पे बात करता हूँ, जिस तरीके से आप देख रहे हैं नौ जनवरी से लेकर के पंद्रह जनवरी के बीच मोस्ट अवेटेड आपकी आचार संहिता लग जाएगी। ठीक है, उसके पहले अगर भर्ती दे देते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और निश्चित रूप से 18 मार्च से पहले 18 मार्च से पहले जो है सरकार बनानी है तो अब कहीं ना कहीं हमें लगता है कि अब जो है भर्ती परीक्षाएँ मुश्किल है, भर्ती परीक्षाएँ मुश्किल लग रही हैं, हो सकती हैं, लेकिन हाँ विज्ञापन जरूर जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि विधानसभा चुनाव में इस बात को बहुत ही अच्छे तरीके से बोला जाएगा कि हमने जो है भर्ती विज्ञापन जारी किया और आचार संहिता नल, आचार संहिता लगने और मतलब कि विधानसभा चुनाव होने की वजह से भर्ती परीक्षाएँ रोकी गई हैं। जैसे ही सरकार बनती है वैसे ही तीन, दो महीने, एक महीने, तीन महीने पहले कैबिनेट के बाद ही भर्ती परीक्षाएँ आयोजित की जाएंगी। इस तरीके की बातें जो है आपको चुनावी माहौल में देखने को मिलेंगी और यही चीज़ें होने भी जा रही हैं। मैं आपको बता दूं फरवरी में ही अब चुनाव होने वाला है, ये 99% उम्मीद है कि फरवरी में ही अब चुनाव होगा, ठीक है। और इस तरीके से बात करें उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती की, तो परीक्षा जो होना है, परीक्षा होना बहुत ही मुश्किल प्रतीत होता है, जिस तरीके से धीरे धीरे समय बीतता चला जा रहा है और 18 मार्च के पहले पहले सरकार बनानी है, तो देखिएगा विज्ञापन जरूर जारी किया जाएगा, लेकिन भर्ती होने की संभावना कम है। सिपाही भर्ती की बात की जाए तो मित्रों, सिपाही भर्ती अगर कोई अधिकारी कहा होता तो निश्चित रूप से सिपाही भर्ती के लिए हम लोग दावा न कर पाते कि सिपाही भर्ती जल्द आएगी, लेकिन पुलिस स्मृति दिवस पर माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने स्वयं कहा था कि पहले तो पच्चीस हज़ार की बात होती थी, लेकिन उन्होंने क्लियर डाटा दिया था छब्बीस हज़ार सात सौ चौवालीस पदों पर जो है उत्तर प्रदेश में सिपाही की भर्ती की सीधी भर्ती प्रक्रिया जल्द ही शुरू की जाएगी, उन्होंने वहाँ पर कहा था। तो निश्चित रूप से अगर योगी आदित्यनाथ जी ने इतने बड़े प्रदेश के मेन मुखिया होकर के ऐसी बातें बोलते हैं तो निश्चित रूप से यह भर्ती आपको विधानसभा चुनाव से पहले देखने को मिल सकती है। और आपके आचार संहिता लगने के पहले यह भी विज्ञप्ति जारी की जाएगी और इसकी भी परीक्षा जो है विधानसभा चुनाव के बाद ही होगी। अब अब आपसे बस यही मैं कहने आया हूं कि आपको जो है तैयारी बिल्कुल अपने फुल फ्लेज में रखनी है। आपको चुनाव से मतलब नहीं है, आपको आचार संहिता से मतलब नहीं है, आपको सरकार से मतलब नहीं है, आपको केवल और केवल एक सीट पक्की करने से मतलब है। अगर छब्बीस हज़ार सात सौ चौवालीस पद आपको देखने को मिल रहे हैं तो कहीं ना कहीं पहले वो पचास हज़ार पद थे, अब उसके जस्ट आधा पद है, तो आपको दुगनी मेहनत और दुगने जोश के साथ सिपाही भर्ती की तैयारी करनी चाहिए। और जो भी मित्र लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, लगातार आप लोग तैयारी करिए, चाहे यह परीक्षा मई जून में हो, चाहे यह परीक्षा अप्रैल में हो, चाहे यह परीक्षा अगस्त में हो। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपको जो है इतनी ज़्यादा मेहनत कर देनी है तो एक सीट आपकी पक्की हो जानी चाहिए। अब कोई भी सरकार, कोई भी चुनाव, कोई भी सरकार आए, वह भर्ती कैंसिल नहीं करती है। आप देख भी रहे होंगे जिस तरीके से पैंतीस हज़ार मेरिट की भर्ती अखिलेश जी के शासनकाल में आई थी, माननीय योगी आदित्यनाथ जी की सरकार बनती है तो वह भर्ती पूरी कराई जाती है, उसके बाद फिर दो भर्तियां दी जाती हैं। केवल नियमावली में परिवर्तन होता है, पहले मेरिट पर भर्ती की जाती थी, अब लिखित परीक्षा के आधार पर भर्ती की जा रही है। तो इस तरीके से अब कोई भी सरकार आएगी तो पिछले सरकार की भर्तियों को कैंसिल नहीं करेगी, वह भर्ती निश्चित रूप से उन्हें पूर्ण कराना ही है। नियमावली में भी परिवर्तन नहीं होगा। अगर यहाँ पे परीक्षा का किया गया है तो नियमावली इतने जल्दी परिवर्तित नहीं होगा, जिस जिस नियमावली पे विज्ञापन आएगा उसी नियमावली पे आगे की परीक्षाएं होगी।
जैसे छब्बीस हज़ार सात सौ चौवालीस के बारे में कुछ लोग जो है भ्रम फैला रहे हैं कि अगर अखिलेश जी की सरकार बनती है तो यह जो है मेरिट पे हो जाएगी। तो मैं बता दूं यह बिल्कुल शत प्रतिशत गलत है। मेरिट पे वैकेंसी अब नहीं होने वाली है, ना ही कोई भर्ती मेरिट पर होगी, ना ही इस तरीके की कोई नियमावली में परिवर्तन होने वाला है। अब जो भी भर्तियाँ होंगी वो लिखित परीक्षा के आधार पर होंगी। तो आप लोग पिछली भर्तियों को, सिलेबस को टारगेट करते हुए आप तैयारी पूरी दमखम तरीके से करिएगा। यूपी पुलिस की परीक्षा जो है आपको विधानसभा चुनाव के बाद निश्चित रूप से देखने को मिलेगी, चाहे वह किसी की भी सरकार आए, आपको उससे मतलब नहीं है, ना ही हमें उससे मतलब है। कोई भी सरकार आए, हमको चाहिए रोजगार, आपको चाहिए रोजगार। रोजगार चाहने के लिए आपको केवल और केवल मेहनत से पढ़ाई करनी है। कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, मैं कहता हूं कुछ भी हो जाए, एक सीट आपको मिलनी चाहिए, है ना। कुछ लोग बताते हैं कि भर्तियां बिक रही हैं, भर्तियां बिक रही हैं, उससे हमें नहीं मतलब है, उसके लिए लोग आवाज़ उठा रहे हैं। लेकिन आपको इतनी ज़्यादा मेहनत करनी है, अगर दो सीट पर भी लड़ाई हो तो एक सीट हमारी होनी चाहिए, बस यही ध्यान में रखना है। और इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं। इस वीडियो में बस यही बताया गया है कि बहुत ही जल्द आपको लेखपाल भर्ती का विज्ञापन देखने को मिलेगा और बहुत ही जल्द उत्तर प्रदेश में सिपाही भर्ती का विज्ञापन जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो तैयारी में नियमित रहिएगा, कोई भी किंतु परंतु नहीं है। तैयारी आपको फुल फ्लेज में रखनी है। आपकी परीक्षा चाहे जब हो, सीट आपकी फिक्स होनी चाहिए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।